वो देता है यही है वो किसकी बचारत देता है अल्ला कि जो यपीन की आखरी हद पर पहुँचे और नेक काम करते रहे हक कुल यपीन तक पहुँचे इमान की आखरी हद तक पहुँचे तजरुबा कर लेने के बाद आखरी हद तक पहुँचे उनके लिए आप फर्मा दें कि मैं तुम से इसका कोई बदला नहीं मानता अल्だ दा अपने रसूल से ये फर्मा रहा है कि आप कहो कुल कहके भी अपनी बात उसके मुंसे सुनी कुल कहते भी अपनी बात उसके मुंसे सुनी बस तेरे अल्ला को इतनी सी गुफ्तबू है पसंद अल्ला ताला ने जो भी कहलवाया वो रसूल के मुंसे कहलवाया कहो आप फर्मादो आप फर्मादें कि मैं तुमसे इसका कोई बदला नहीं मांगता किस चीज का बदला अल्ला ताला नहीं मांगता आयत का मकसद होता है निशानी और निशानी वो होती है जो निशानी के मालिक तक पहुचाए निशानी का मकसद ये होता है कि जो निशानी के मालिक तक पहुचाए मैं तुम्से इसका बदला कोई नहीं मानता सिवा जो मेरे करीब हैं उनकी महर्बत के जिन्दगी में बारिय ताला ने हमें जो कुछ भी अता किया है आप, ना, कान, सूरच, चान, हवा जो कुछ भी उसने हमें दिया है अगर कोई सवाल हो तो बीच वा क्यों सकते है अगर कोई सवाल हो तो मीच कोई सब्सक्क्राइब कोई था यानि आप, सरकार दो आलम के जरी ये कहلवा रहा है कि एए उम्मत के लोगों जो मेरे करीब हो चुके हैं उनसे महपत करो बाकी मैं और कोई बदरा नहीं मानता जो मेरे करीब हो चुके हैं अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्ला ताला के करीब कौन हो चुके भई अल्ला ताला ने फर्मा दिया कि जो मेरे करीब हो चुके तुम उनसे मौपत करो अब हमें ये तो पता होना चाहिए कि कौन अल्ला के करीब हुआ यहां गोर फिकर का मता है यहां हमें कलाम लुए की दूसरी आयत से मदद लेनी पड़े गी जिसमें लुए अल्ला के बनियों को ना कोई खौफ है ना कोई डर है ना कोई खम है अब अबकरिम कोई लोग हैं उन लोगों को समझने के लिए कि करीब कौन है तो हमें लगे कराम से ही तो मदद लेड़ी पढ़ेगी हम किसी से मदद नहीं माँज़िए हम किसी से नहीं कहें हर चीज का जवाब है किताब अल्ला में अला इन ओल्यू आल्लाह लागोहुन लेहिं वलामु या जनौन अल्ला के वनियों को ना कोई पौफ है ना कोई जर्ड ना कोई राप अब हमारी समझ में थोड़ा सा आ गया कि अल्ला ताला किम्गो अपना करीभी बता रहा है दुनिया का कोई भी शक्स दलीलों का माहिर हो किसी फिर्पे का बानी हो कितने लाकों हज़ारों उसके फालोवर हो मुरीद हो कुरान से बढ़कर नहीं हो सकता और जब कुरान में ये फर्मा दिया गया कि तुम उनसे मुहबत करो जो मेरे करीब हैं तो बस अब हम किसी की बार मी मानिए हम कुरान के ओपर किसी को तरजी नहीं देगे कोई कितना भी बड़ा आलिम हो आप फर्माद हैं कि मैं तुम से इसका कोई बड़ा नहीं मांगता सिवाए जो करीबी है मेरे उनकी मुहबत के और जो कोई नेकी करेगा तो ये तो हमने समझ लिया कि अल्ला के करीब कौन है और हमें उनसे मुहबत करने का अल्ला ताला ने हुक्म दिया है और ये कोई तफसीर नहीं है ये सीधा सीधा तर्जुमा है ये तफसीर बयान नहीं कर रहा हूं मैं इसका कोई बड़ा नहीं मांता सिवाए कराबत की मुहबत के बाद जो मेरे करीब हैं उनके मुहबत करो और जो कोई नेकी करेगा तो हम इसके लिए इसमें और हूवी बढ़ा देंगे अब एक आदमी है कि भई ये नेकी करोगे तो इसका बदला ये है ये नेकी करोगे इसका बदलाएए है बतोर जाहिरी इल्म ये नेकी है इसका बदलाएए है बारियत आला फड़्मा रहा है हम उसके लिए जो नेकी वो करेगा उसकी खूती परड़ा देंगे खूती बड़ा देंगे यानि अगर किसी दूसरे जो ये काम करेगा जो मुख़त करेगा उन लोगों से जो अल्ला के करीम है उसके लिए नेक काम बढ़ाने से मुराब ये है कि उसके लिए एक काम का में का बदला आम आदमी से कई गुना ज्यादा कर दिया जाएगा जैसे इस चीज़ का बदला ये है तो उस आत्मी के लिए जो अल्ला के करीमियों से मौपत करेगा वो बदला कई होना ज्यादा हो जाएगा और आगे की आयद आपको बड़ी हैरानी होगी और इसके लिए कुवे बढ़ा देगा इसके आगे की आयद बारियत आला तौकीक अता फर्मा हमें वो समझ अता फर्मा कि हम तेरी कराम को समझ सकें इनल्लाह गफूरुन शपूरुन और अल्ला तो बड़ा ही मौप करने वाला और शुक्र अदा करेगा उसका उसका जो अल्ला के करीब हो गए उनसे महबत करेंगे अल्ला ताला उनको बख्षेगा तो सही क्योंकि वो गफूर है बख्षने के साथ साथ वो शुक्र अदा करेगा शुक्र अदा करने वाला है वो यह बात बड़ी नाजुक सी है हम जिन्दगी भर शुक्रिया अदा अल्ला ताला का करते रहें तो उसकी नेमतों से हम जो जो फैजिया होएं वो शुक्रिया कम ही रहेगा यहां बारिय ताला इनसान का शुक्रिया अदा करने की बात कर रहा है अल्लाः उनका शुक्र गुजा रहेगा इन्नहू इनलाहा गफूरून शपूर। शपूर के माइने होते हैं शुक्रिया आदा करने वाला, गफूर के माइने होते हैं माफ और माने वाला बख्षने वाला। मफूम ये हुआ के कोई कुछ भी कहे, कहता रहे, कितने पूर असर अंदाज में कहे, चाहे उसको सुनने वाले लाखों हो, करोडों हो, हजारों हो, सवाल ये है, कि अल्ला ताला ने अपनी किताब में क्या फर्माया, और उसकी एक आयस से, इस गुलाम में आपके सामने, हफिकत रखने की कोशिश की, रभु आलमीन, इस अबादत को खुबूर फर्मा, इस जलिलूलकद्र अबादत को खुबूर फर्मा, आमेन, अल्ला का कलाम, रटने, दोहराने, धिल हिल कर पढ़ने के लिए नाजिन नहीं हुआ, यकिनन, अल्ला का कलाम पढ़ना, बाद साधत का काम है, साधत का काम है, इस्ज़त का काम है, लेकिन, इसके नाजिन होने का मकसद, इसे रटना ये दोहराना नहीं है, पुरान खुद कह रहा है, इसमें गोर करने वालों के लिए निशानिया है, इसमें उनके लिए निशानिया है, जो अकल और समझ रखते हैं, ये अल्ला का कानून है अपने बंदे के लिए जो इस कानून की किताब का पावंद रहेगा। जो इस कानून की कानून की किताब है भई ये ये बैटने दोड़ाने की किताब नहीं है। ये किताब तदब्र और तफक्र के लिए है। जो इसमें कावानीन को समझ कर इसके कानूनों को समझ कर अमल में लाएगा। यकीनन वो बहबूदी और बहतरी पाएगा। आमीन, अल्रहमा आमीन, आप लोगों ने इतने प्यार से इस गुलाम को सुना और समझा। उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक आदमी ने किताएगा।